जैसे कि आप सुक को पता है कि सोरव गांगली और वराट कोली के बीच काफी विवाद है और ऐसा ही हमें कुछ RCB और देली कैपिटल्स के मैच के बीच में देखने को मिला जहां मैच कतम होने के बाद सारे प्लेयर्स एक दूसरे से हाथ मिला रहे थे वहीं वराट कोली ने सोरव गांगली को इगनोर करते हुए उनसे हाथ नहीं मिलाया जैसे कि आप इस फोटेज में देख सकते हो कि पहले रिक्की पॉइंटिंग ने फैब्ली प्लेशी से हाथ मिलाया वराट कोली से हाथ मिलाया और रिक्की पॉइंटिंग के पीछे सोरव गांगली खड़े थे और रिक्की पॉइंटिंग वराट कोली से बात कर रहे थे और